अस्सलाम वालेकुम Shehla Ki Duniya में खुश आमदीद। आज हम बना रहे हैं katori chaat और chana chaat। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। Katori chaat बनाने के लिए हमें वन एंड हाफ़ कप मैदा चाहिए, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून अजवाइन, ये तीन बड़े चम्मच ऑयल। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। जब मुट्ठी में इस तरह हमारे पास मैदा आना शुरू हो जाए तो इसका मतलब घी जो है वो अच्छे से मिक्स हो चुका है, ऑयल हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी शामिल करती जाऊंगी और इसको गूंद लूँगी। जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे ही मैं इसको गूंद लूँगी। डो हमारी बनकर रेडी है। अब मैं इसको दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। दस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेती हूँ। एक पेड़ा लेंगे, उसको इतना बेल लेंगे जितनी हम छोटी रोटी बनाते हैं। फोक लेके इसके ऊपर मैं निशान बना दूँगी इस तरह। Katori को मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर इस तरह ये रोटी डालूँगी और इसको इस तरह आराम आराम से इसके साथ चिपका दूँगी। आप katori की जगह पे ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं। एक्स्ट्रा मैदे को हम इस तरह छुरी से काट देंगे ऊपर से। और दोबारा फिर फोक से ऊपर निशान लगा लेंगे। ऑयल को हमने थोड़ा सा गर्म कर लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना वरना katori हमारी जल जाएगी। इसी तरह हम ग्लास से भी katori बना सकते हैं।
इसी तरह हम बाकी की सारी कटोरियाँ भी बना लेंगे। आवाज़ से अंदाज़ा हो रहा होगा katori हमारी कितनी क्रिस्पी बनी है। कटोरियाँ हमारी रेडी हैं और साथ मैंने थोड़ी सी पापड़ी भी बना ली थी। इमली की चटनी बनाने के लिए मैंने इमली को गर्म पानी में 10 मिनट के लिए भिगो दिया था। अब मैं इसको छान लेती हूँ। एक पैन लिया है, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल शामिल किया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा ज़ीरा शामिल कर लेती हूँ। अब मैं इसमें इमली का पानी शामिल कर देती हूँ और थोड़ा सा गुड़ शामिल कर दूँगी। साथ ही मैं इसमें पिसा हुआ सूखा धनिया, पिसा हुआ ज़ीरा, नमक, पिसी हुई लाल मिर्च शामिल कर दूँगी और इसे थोड़ी देर पकाऊँगी। इमली की चटनी हमारी रेडी है। आप इसे बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। हरी चटनी बनाने के लिए मैंने पुदीना लिया है थोड़ा सा और अब मैं इसमें हुआ हरा धनिया और कुटी हुई हरी मिर्च शामिल कर दूँगी। स्पून में इसमें पिसा हुआ ज़ीरा और पिसा हुआ सूखा धनिया शामिल करूँगी। हाफ़ टी स्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और टू टीस्पून इसमें नींबू का रस शामिल कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चटनी हमारी रेडी है। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। अब मैंने एक बाउल लिया, उसमें मैंने बॉईल किए हुए चने, बॉईल किए हुए आलू, चॉप की हुई प्याज, टमाटर, बेज़रूरत सूखा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, नमक शामिल करेंगे। थोड़ा सा चाट मसाला शामिल करके ऊपर हमने जो हरी चटनी बनाई थी वो डाल देंगे, इमली की चटनी डालेंगे और ऊपर से दही डाल के हम उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चाट हमारी रेडी है। फाइनली तैयार है हमारी मज़े की मुंह में पानी ला देने वाली katori chaat। आप इसको katori chaat बना के भी खा सकते हैं, आप इसको दही भल्ला चाट बना के भी खा सकते हैं, पापड़ी चाट भी बना सकते हैं आप इसकी। जैसे आपको पसंद आया वैसे इसको ट्राई कीजिए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। लास्ट तक मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।